Hello students, so let us today we will learn about the second lesson that is know your teeth, know your teeth means हमारे teeth के बारे में हम आज जानने वाले हैं, so know your teeth, so firstly you have given starter kit that is a small game that count the teeth in your lower jaw, jaw means जबडा जिसे हम ये निचे वाला जो पाठ होता है ना जो हम हाँ करते हैं, तो वो वाला निचे का एक पाठ और उपर का एक पाठ, तो उसे कितने teeth है वो आपको काउंट करना है और आपको यहां पर लिखना है, I have dash teeth मतलब आपके जो टित है वो यहां पर नंबर आएगा, then my partners has dash teeth, it means आपके फ्रेंड को कितने teeth है वो इस बॉक्स में आपको लिखना है, किसके यहां पर lower jaw के मतलब नीचे वाला jaw से आपको काउंट करक यहां पर लिखना है, then also count the teeth in your upper jaw, मतलब उपर का जो हमारा jaw होता है, उसमें कितने teeth है, तो उसको कितने teeth है वो आपको काउंट करना है, और first box में आपका लिखना है, second box में आपके फ्रेंड का लिखना है, so in this way you have to ask to each other with your friends and count your teeth and you have to write it in this box, now here last line, beautiful teeth lend beauty to our face, you should write here beauty, because अगर हमारे teeth अच्छे नहीं होंगे, तो हमारे face बिलकुल भी अच्छा नहीं दिखेगा, so you have to take care about your teeth, so that you can look or you will look in beautiful face, okay, so let us now get set and now we will learn about our teeth, okay, so let us see here now, we use our teeth to cut up and chew our food, हम हमारे teeth का use करते हैं, कुछ भी चीज़ कट करने के लिए, और हम जो खाना खाते हैं, उस खाने को अच्छे से चबाने के लिए, okay, it means खाने को कट करना और चबाना, ये काम हम हमारे teeth से करते हैं, so we use our teeth, so our teeth also help us in speech, हमारे teeth हमें help करते हैं बोलने के लिए, जब भी हम बोलते हैं, तो हमारे teeth के वज़े से हम clear बोल सकते हैं, ओके बच्चों, without teeth we cannot speak clearly, okay, they help us to form certain sounds, वो जो हमारे teeth होते हैं, वो जब हमें बोलने के लिए मदद करते हैं, तो वो किस तरह से होता हैं, उस teeth की बज़े से हम जो भी words प्रोनाउंस करते हैं, जो words बोलते हैं, तो वो certain, clearly आते हैं, उसका जो sound आता है, वो clear आता है, We can't speak properly if we have no teeth in our mouth, हम अच्छी तरह से बोल नहीं सकते हैं, अगर हमें teeth नहीं होते हैं, यह हमारे मुह में teeth हैं, इसलिए हम अच्छे से food chew up कर सकते हैं, और अच्छी तरह से बोल सकते हैं, बच्चों क्या आपको पता है, जो छोटे babies होते हैं, उनके मुह में दात नहीं होते ह हैं या फिर थोड़े से टीथ होते हैं, उस ताइम वह बेबी आपको पता होगा कि वह थोड़े से अलग बोलते हैं, है ना जला पन मन तो बबड़ बोलना, ओके स्टूरेंस, तो, अज लाएक धीस, इफ वी हाव नो टीथ, ताइम वी कांट स्पीक प्रॉपरली, तो इस आपको प्रॉद का captain of our bodies। बोल्कि चूरें जापको लाएक लोग शटके मरत leigh हैं, एक्य papier काट रसे लाया होगा। बड़े से सेनियन हैं, क्यू प्रॉचिद का बड़। के बोल 치व झाएकर लाएकर बोलनांगे हैं, हैं विस तोण्स बाली प्राइम टेट आपक रह लाय कुछ बेबी ऐसे होते हैं जिनका जन्म होता है विदाव टित का कुछ मतलब बहुत सारे बेबी ऐसे होते हैं जिनको आफ्टर बर्थिंग उनको टित नहीं होते हैं जिसको हम बोलते हैं जिसको हम बोलते हैं जिसको हम बोलते हैं और वह टीत बेबी के 6 मन्त के ओल्ड में आने लगते हैं okay by the age of about two and half the child has all the twenty milk teeth in each jaw so after two and half years old जब वो हो बेबी two and half year का हो जाता है तो उस time उसको 20 milk के टीताने लगते हैं मतलब जैसे जैसे बेबी ग्रो होने लगता है उस time उसको टीताने लगते हैं अभी यहां पे 2 and half years का भी भी होने के बाद कितने teeth बताए है 20 teeth बताए है और वो भी milk के teeth होते है okay so how we can understand 20 teeth that upper jaw that is 10 and lower jaw that is 10 and upper and lower this combine we call it 20 teeth okay so let us see the next para as the child grows this milk teeth become loose and fall out जैसे जैसे बेबी और बड़ा हो जाता है तो उस ताहिम वो जो milk teeth आए हुए होते न तो वो milk teeth उनके lose होने लगते है और वो आखिर में गिर जाते है और उसकी जगह पे उनको दूसरी teeth आने लगते है जो permanent होते है okay so they are replaced by a set of permanent teeth तो वहाँ पे क्या हो जाता है जो milk teeth होते है वो babies के गिर जाते है और उनकी जगह पे उस गिरने वाले teeth की जगह पे उनको नए और permanent teeth आने लगते है जो बुड़े होने के बाद ही गिरते है okay बच्चों in all there are 32 teeth in all it means जैसे जब उनको permanent teeth आते है तो उस time totally 32 teeth आते है okay मतलब सब मिला के वह teeth कितने होते है 32 16 in the lower jaw and 16 in the upper jaw 16 teeth नीचे होते है और 16 teeth उपर होते है इस तरह से हमारे पूरे मुह में 32 total teeth होते है जब हम बड़े हो जाते है और जब हमें permanent teeth आते है उस time okay so you can see it in these pictures here you have given one jaw okay and in this one jaw we can see these all teeth so first 40 you can see it in these pictures first second third and fourth this teeth is called incisors okay these teeth are called incisors it means these four teeth in one jaw and also another jaw these are also four and इसके neighbor मिलाब इसके पास ही जो दूसरा एक कोना वाला दिखाई दे रहा है ना हमारे teeth में भी आप अब्ज़र कर सकते हो तो उसको हम बोलते है canine okay canine teeth this is also and this also it means one jaw has a two canine teeth next this five one two three four and five these five and left side five and right side five totally these ten teeth this is called molars okay this is a big teeth in our mouth so this five and this five this is a one jaw of ten teeth and also another jaw this is also ten teeth it means totally in this way total 32 teeth we have okay now look here the eight teeth at the front it means four lower and four upper this eight one two three four front four teeth this teeth are cutting teeth they are called incisors okay तो यह front के जो four teeth होते है उपर के और नीचे के तो वो cutting के लिए यूज किये जाते है कोई भी चीज हमें cut करनी हो तो उस cutting के लिए हम इन teeth का यूज करते है so इसको हम बोलते है incisors okay so let us see the next the next four it means two lower and two upper are pointed teeth these are pointed teeth and they are called canines okay it means this one and two this is two and also uppercase two in this way four teeth this is called pointed teeth and canines the next 20 it means 12 10 lower and 10 upper are chewing teeth which are these one two three four five six seven eight nine ten this is a 10 teeth of lower and 10 teeth of upper in this way these 20 teeth we are used in chewing teeth तो उस teeth का मतलब यह जो बड़े बड़े teeth आपको दिखाए दे रहे है उनका हम खाना अच्छे तरह से चबाने के लिए मुलार्स okay so they are called मुलार्स तो इन बड़े बड़े टीत को जो निचे 10 और उपर 10 होते है इत मेंस टोटल 20 है तो इन 20 टीत का हम यूज करते है अच्छे तरह से खाना चबाने के लिए और उसका नाम है मुलार्स the permanent teeth usually appear between the 6th and the 12th year जो permanent teeth आते है न बच्छे तो वो कब आते है 6th and 12th sorry not 12th 14th 14th year मतलब जब हम 6th year old के या फिर 14th year old तक हम जब होते है बनते है तो उस ताइम में हमें permanent teeth आते हैं उससे हमें permanent teeth आने लगते हैं but the four wisdom teeth but the four wisdom teeth two lower and two upper don't appear until we are 20 or 25 years of age but my dear students कुछ जो टित हैं जिसको हम wisdom teeth बोलते हैं wisdom teeth बोलते हैं तो वह teeth lower में two आते हैं और अपर में two आते हैं तो वो teeth तब तक नहीं दिखाई देते हैं जब तक हम 20 या फिर 25 years के नहीं हो जाते हैं तो इसको हम बोलते हैं wisdom teeth which are they so let us see in this picture this is one and two last teeth of our mouth so these two in upper and these also two in lower it means these four teeth will come until we are 20 or 25 years old जब तक हम 25 years old तक बड़े नहीं हो जाते तब तक ये वाले जो दो टीथ होते हैं नीचे और उपर तो वो टीथ तब तक नहीं आते जब तक हम आच्छी तरह से ग्रोप नहीं हो जातें okay so let us see on the next line in some people they never appear तो कभी कभी ऐसी भी लोग होते हैं कि इनको बहुत देर लगती है वो टीथ आने में so let us see on the next page now each tooth is divided into two parts अभी हमने जो भी teeth देखे है ना लग लग first देखा incissors then देखा canine then देखा molars and also wisdom teeth these four types of teeth it has divided into two parts let us see which two parts each tooth is divided into two parts the part of tooth inside the gum inside the gum is the root which are which is the root this you can see this is the teeth one teeth you have given its detail pictures so this teeth divided into two parts and first part is those part which inside the gum gum means जिसे हम बोलते हैं मारा ठी में हिरडी ओके तो यह जो दान्त होती है वो दात हमारे उस muscles के अंदर जो घुशी होती है तो इस इको हम बोलते है root जिस Mens Ho जो मिन के अंदर घुशे हुए तो उसी को हम बोलते है रूZe इसी तरह से हमारे जो teeth होते है जो हमारे उस टीद की जगह के जो रिमेनिंग पार्ट होता है जो हम उसको देखते हैं जिसका हम क्लीनर डेली करते हैं जो हमें हमारे दाथ खुद को दिखाई देते हैं उसी को हम बोलते हैं क्राउन तो एक पार्ट ऐसा है जो हमें दिखाई देता है उपर और एक पार्ट ऐसा है जो हमारे अंदर मतलब उस मसल्स के अंदर गया हुआ होता है वो एक पार्ट होता है तो जो मसल्स के अंदर होता है उसे रूट बोलते हैं और जो उपर दिखाई देता है उसे हम क्राउन बोलते okay students so you should remember it now the crown is covered with a very hard substance called enamel अभी यह जो crown होता है जो उपर का भाग हमें दिखाए देता है वह तितका भाग cover किया हुआ होता है किसे एक substance है जो बहुत हाड है तो उसे हम बोलते है पाक पार का उनेखंब लेयर का चाहिए हमें थिखाए देता है उनेजास है सकते है तो बहुत हाड होता है तो ऊपर का levy इनमेल बोलते हैं, okay students, so let us see the next para, the most common cause of toothache is decay, ज्यादा से ज्यादा जो toothache होता है, मतलब दातों में जो pain होता है, वो pain होने का reason जो है, कारण जो है, वो क्या है, decay, decay means what, gradual destruction, मतलब उसका खराब होना, उस दातों का जो उपर का पाट होता है, वो घिस घिस के खराब होना, तो उस गिसने की वज़े से दातों क्या, एक ए उपर ए गिसने की वज़े से जो उपर का layer होता है, जिसे हम enamel बोलते हैं, उपर का ये layer, तो वो घिस जाता है, और वो घिसने की वज़े से हमारी दातों में pain होने लगता है, okay, उसी को हम बोलते है, decay, okay students, so if the teeth and the gums are not properly clean, teeny pieces of food are left on them, अगर हम उन teeth को या फिर उन gums को, जो हमारे ये gums होते हैं, तो उन gums को या फिर उन teeth को अच्छे से clear नहीं करते हैं, तो उसके अंदर छोटे छोटे जो खाने की चीज़े होते हैं, जो भी हम खाना खाते हैं, उसकी जो छोटे छोटे चीज़े होती हैं, उस उन दातों के बीच में जाके फस जाती है, मतलब वही पर रुक जाती है, क्यों क्योंकि हम अच्छे से डेली हमारे गंस और हमारा टित क्लियर नहीं करते हैं, उनको अच्छे से क्लीन नहीं करते हैं, अगर हम नहीं क्लीन करते हैं, तो क्या होता है, जो हम खाना खाते हैं, उसके छोटे छो प्रौ consumers हम एक पार्टिकल्स एक के शाहता है वह बने लगता है और छो ब्रौ बाक। पर्टिकल्स साथ बैक्टेरिया बढ़ने लगता है और शुगर क्या करता है उसमें मिक्स हो जाता है और फिर इंप्रूब करता है बैक्टेरिया बढ़ाने के लिए गुन शुगर की वज़े से और बैक्टिरिया बढ़ता है और एसिड बन जाता है हमारे मतलब क्या बलते हैं हमारे बॉड़ी के अंदर एक एसिड बन जाता है किसकी वज़े से यह जो छोटे छोटे पार्टिकल्स खाने के पार्टिकल्स हमारे गम्स के अंदर या फिर टिप बैट जाते हैं और उससे बैक्टिरिया बढ़ने लगता है जो भी हम खाना खाते हैं उसमें भी शुगर होती है और वह शुगर और वह बैक्टिरिया मिक्स होके एक एसीड बनाते हैं जो हमारे अंदर बैट जाता है उके बाड़ी के अंदर so let us see the next line these acids cause the enamel to decay यही acid जब हमारे बॉड़ी में बन जाता है तो वही acid उस enamel को खराब करने के लिए मतलब खराब करने का काम करता है यह जो enamel हमने बताया उपर का जो पाट होता है टीत का जो हाड होता है तो उस पाट को खराब करने का काम यही acid बन जाता है so इसलिए हमें क्या करना चाहिए हमारे टीत डेली फ्रेश करने चाहिए so and when the enamel is gone जब फिर क्या हो जाता है देखो यह acid जब बड़ जाता है बॉड़ी के अंदर तो वह acid क्या करता है जो उपर का पाट होता है ना हमारे दात का तो वह पाट खराब होने लगता है and when the enamel is gone जब हमारे यह टीत का ऊपर कर जो layer होता है जो hard part होता है जिसे हम enamel बोलते हैं अगर वह पाट खराब हो गया तो then the tooth can't live long तो उसके बाद हमारे जो दात होते हैं वह जादा दिन तक नहीं बचते हैं मतलब सारे वह गिर जाते हैं उस वह सब की सब खराब हो जाते है अगर एक दात में एक दात खराब हो गया तो उसके पास वाला भी जो होता है वह भी खराब होने लगता है इस तरह से one by one one by one हमारे teeth खराब होने लगते हैं तो इसलिए यह जो भी process है हमारे दात खराब होने की तो उसकी तरफ हमें ध्यान देना है और हमारे दात खराब ना हो इसलिए हमारे दातों की या फिर गम्स की अच्छी तरह से केर लेनी हैं ओके स्टूड़न्स सो लेट सी दर नेक्स पैरा यू कांट इट एंड चू फूड चू यूर फूड वेल इफ यू डोंट हाव अगर आपके पास स्टूंग टीथ ही नहीं है आपके पास स्टूंग टीथ नहीं है तो आप किस तरह से खा सकते हो या फिर किस तरह से आपका जो खाना होता है वह अच्छी तरह से चबा सकते हो क्या नहीं we cannot eat or we cannot chew our food well if we have no strong teeth अगर हमारे पास अच्छे strong teeth नहीं होंगे तो हम अच्छे से खाना नहीं खा पाएंगे therefore इसलिए you must take care of your teeth आपको क्या करना पड़ेगा आपके teeth की अच्छी तरह से care लेनी होगी brush your teeth daily आपके teeth को daily brush करना पड़ेगा go to the dentist also आपको dentist के पास भी जाना चाहिए visit the dentist about twice a year even if there seems to be nothing wrong अगर आपके दातों में कुछ problem भी ना हो फिर भी आपको दो साल में या फिर साल में दो बार आपको dentist की मतलब डॉक्टर के पास जाके अपने दातों का चेक अप करना चाहिए it means if we have no strong teeth we cannot eat or we cannot chew our food well so that we have to take care about our teeth okay students इस तरह से हमने आज ये lesson learn किया जो important है हमें जानने के लिए कि हमारे दातों की किस तरह से care लेनी चाहिए और अगर हमारे दात खराब हो रहे हैं या फिर किस तरह से खराब होते हैं ये सारे चीज़ें हमने इस lesson में कि हमारे दातों के कौन से दातों को हम क्या क्या बोलते हैं या फिर उस दातों का किस तरह से जो खराब होने की प्रोसेस है वो होती है ये सारा हमने आज इस lesson में लेन किया हैं और खुद किकूं टातों कि लुदम आ इस में लेकिका ब़ुद टेकल आब आपकर टीछ से जारा हैं जा इस में लुदम आपकरूं प्रोसे खराब एक टीज़ुद में लेक्या हैं वाहा है video we had solve or we will solve its question and answer okay students thank you so much